दोस्तो आप सभी ने कभी न कभी operating system का नाम जरूर सुना हो औपिर जा पने mobile phones में हो या laptop व या computers हो आप कुछ भी फिज़ करते हूं वहाँ कभी न कभी आप अपने operating system का नाम जरूर सुना होगा लॉइच वर्भान ये लिप्रेंग इसलिए इतने इंपोर्टेंट उपन जाते हैं हमारे किसे भी मुभीड फ़ांस करें नीकी करते हैं पर दम सब्सक्राइक नीदो Olay Lehy उसके importance की बात करो तो केवल आप इतना समय लिए अगर आपके mobile phones होगे या PC में से केवल Optane system को निकाल दिया जाए या आपका operating system crash कर जाता है तो केवल आपका mobile phone डबबा बन जाएगा या फिर आपका PC वो भी डबबे के बराबर रह जाता है आप उसनों कुछ भी काम नहीं कर सकते हैं केवल आपको screen black देखेगी वहाँ पर आप कुछ भी काम नहीं कर सकते हैं इसका मलब जो operating system हो काफी ज्यादा important part बन जाता है हमारे PC या computers के लिए दोस्तों कर सिंपल से language में आपको operating system समझाओं तो operating system कोई ऐसी कोई बहुत बड़ी चड़िया का नाम नहीं है या फिर कोई ऐसा hardware नहीं है जो आपके computer PC में लगा हुआ है operating system भी एक परकार का program है जैसे कि आप अपने उसमें apps यूज़ करते हैं या फिर विंडूस के system में वहाँ पर जो software यूज़ करते हैं बड़ बिलकुल उनीच software की जैसा भी एक operating system होता है जो कि operating system भी एक software ही कहलाया जाता है दोस्तों कर simple सी language में आपको समझाने की कोशिज करूँ कि आखिर operating system क्या करता है हमारे PC या computer में तो simple सी बात यह है कि एकर for example के लिए मैं किसी language को जानता हूँ मैं English जानता हूँ और आप जानते हैं Hindi को और आप उसको Hindi में समझाएंगे वो में कोई English में समझा देगा तो इस तरीके से हम दोनों आपसमें बात कर सकते हैं तो इसी काम को करने के लिए जिस translator को हम ने रखा है बस उसी translator को हम computer की language में OAS के नाम से जानते हैं यानि operating system के नाम से जानते हैं बस हो हमारे और computer के 20 में आ आफिर operating system क्या है लेकिन आप computer की भासा में बात करें कि आफिर operating system क्या है तो operating system भी कई सारे प्रोग्राम को मिला के एक प्रोग्राम बनाया जाता है जिसा हम operating system की नाम से जानते हैं दोस्तों आप होने के लिए जो हमारे computer है PCS में होते हैं वो भी हम program ही होते हैं उनी भी हम software क करने के लिए एक ही software क्या उजोता है फिर चाहा वी एक होते हैं तो कही सारे और पर्टिकुलर एक काम के लिए बनाया जाते हैं लेकिन जो आफिन सिस्टम होता है कि कई सारे काम को एक साथ हैंडल कर सकता है इसलिए हम इसको मीन software के नाम से भी जानते हैं अब दोस्तों समझ ईंटर के एंटर करता है या उसको कोई भी कमांड देता है है इस कमांड को समझ जो आउटपूट देता है और इस आउटपुट को देने में और करने में जो मदद करताarti असे तो उसी हार्डवेर को यूज करने के लिए जो मदद करता है उसे ही मोप्रिटिंग सिस्टम के नाम सी जानता है उसके बाद हमें अपने कम्पीटर से में कई सारे आउपूर्स देखने को मिलते हैं दोस्तों छोड़ा सा और एकजम्पल देखे आपको समझाना चाहता हूं कि आखिर ओप्रिंग सिस्टम क्या होता है दोस्तों फॉर एक जम्पल के लिए क्लास है तो क्लास को हैंडल करने के लिए जैसे क्लास में मोनिटर होता है तो बिल्कुल उसी तरीके से कंप्यूटर है क्लास में अप्लिकेशन को चलाने में कोई भी दिक्कत ना है और ऑप्रिंग सिस्टम ही होता है जो कि कि किसी भी प्रोग्राम ये अप्लिकेशन को दो बार से चलाने के लिए से तैयार करता है अब अगर कैसी पैसे कैसी चला सकता है लेकिन अप्रिंग सिस्टम में में ब्रोग्राम होता है जिस्टम को ही अप्रोट करता था है और उचक्छी भी system software को run कर सकता है दोस्तो आप बात आती है कि अगर operating system ना हो तो हमारे mobile phone या computer से डबबार क्यों बन जाते हैं दोस्तो जैसे कि मैं आपको समझा चुका हूँ कि operating system मलब एक main software है जो कि बागी software को चलाने में भी हमारी मदद करता है तो फ़र जम बात के लिए कर main चीजी हमारे पास नहीं है तो बाकी चीज़े हम कैसे run करा सकते हैं तो इसलिए अगर हमारे उसमें operating system नहीं है या जिसको हम system software की नाम से जानते हैं अगर इस software हमारे mobile phone से या computer से corrupt हो जाता है या फिर हम उसमें नहीं डालते हैं तो बात है हमारे mobile phone डबबा बन जाता है क्यों फिर बाकी किसी चीज़ें को भी run नहीं कर साथा है क्योंकि बाकी चीज़ें भी सारी software ही होती है जिनको run करान के लिए हम उसलिए बात है operating system की जगवत पढ़ती है और हर operating system के लिए हर परगार के अलग-अलग apps आता है फ़र एक्जांपल एंड़ोइट्स के लिए हमें अलग apps या अलग software देखने को मिलते है फिर जाए Windows के लिए हो तो वहां को अलग software देखने को मिलते है लेकिन दोस्तों Opting System का क्वेल इतना नहीं है कि वो यूजर्स यानि हमारे और डिवाइस के पीज में Conversationer का काम करा है इसके अलावे यह Opting System के कही और सारे काम होते हैं जो कि इन सिस्टम के अंदर्स होते हैं जो कि हमें दिखाई नहीं दिखते हैं और जो कि Opting System इन कामों को करते रहता है दोस्तों Opting System के अधर वर्के के बात करो तो यहां पर भी उसके कई सारे हमें काम देखने को मिल जाता है सबसे पहला काम होई से स्टार्ट हो जाता है जब आपके कम्यूटर को बूट करते हैं तो बूट के दौरानी एरा डेटक्ट करना शुरू करते हैं कि आपके PC या कम्यूटर में कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है इसके साथ हम मेमूरी का मैनेजमेंट करना भी ऑप्टिंग सिस्टम का काम होता है एरा डेटक्ट करना होता है इसके लाग आपके कम्यूटर या PC की पूरी सिक्यूरेटी की जुमिदार भी ऑप्टिंग सिस्टम की पास होती है दोस्तो होने के लिए आप हम security के लिए antivirus का भी use करने लगी हैं लेकिन अगर आप normally antivirus का use नहीं करते हैं फिर भी आपका computer काफी हत्तर secure रहता है क्योंकि opting system खुद भी एक antivirus है जो कि आपके computer को secure रखता है इसके अलावा हमें कई सारी device management को देखना है पर device हम कई कई पगार किस तरीके से काम कराना या फिर multitasking, multiprogramming जैसे और करी सारे भी काम कराता है लेकिन इन सभी topics के बारे मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि opting system के अलग और क्या क्या काम होता है जिनको करता है और जो की काफी ज़्यादा ज़रूरी होते है दो आज की मैंने जिसमें topic के बारे मैं आपको समझा था जो की main काम है एक operating system का user के बीच में और device के बीच में conversation अगर का काम वो तो अच्छी तरीके से निबाता है और आसा करता हूँ कि आप भी समझ गी होनी कि किस तरीके से काम करता है लेकिन आपका कोई भी doubt हो तो आप नीचे comment box में लेकि पूर सकते हैं मैं कुशिश करूँगा कि आपको उसका जवाब देश हको इसके साथ इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और आसा करता हôm कि आज की मेरे वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो देखने के लिए आपका